तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई हो बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। हम लोग बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं डेली और इसी क्रम में हम लोग हर रोज़ बहुत ही शानदार प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। बशर्ते आप लोग डेली क्लास में उपस्थित रहें और अपने ज्ञान में बढ़ोतरी करें, अपने नॉलेज में कॉन्फिडेंस लेकर के आएँ और अपने भविष्य में कुछ बेहतर काम करें। तो चलिए बच्चा लोग, आज की शुरुआत करते हैं क्लास की। मध्यकालीन भारत के इतिहास के प्रश्नों की श्रृंखला में आज आपका पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? आपको बताना है बच्चा लोग, इसमें कौन सा कथन है जो कि सही नहीं है। पहला ऑप्शन है, सूफीवाद के सिलसिले में नक्शबंदी संगीत के विरुद्ध थे। क्या जो सूफीवादी सिलसिले थे उसमें से एक जो नक्शबंदी था वो संगीत का विरोधी था। दूसरा है, अति कट्टरवादी सूफी संप्रदाय कादरी संप्रदाय था। तीसरा, भारत में बाबर ने नक्शबंदी संप्रदाय को लोकप्रिय बनाया था। और चौथा, नक्शबंदी सिलसिले की स्थापना चौदहवीं सदी में ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद ने की थी। बताना है बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका सत्य नहीं है। कोई एक स्टेटमेंट सत्य नहीं है और बाकी सभी कथन सही हैं। फटाफट कमेंट कीजिएगा। आप लोगों की हिम्मत की दाद देते हैं हम कि आप लोगों के अंदर वो गंभीरता, वो सहनशीलता है जो यूपीएससी के स्टूडेंट के अंदर होना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। कैसा भी स्टूडेंट हो उसके अंदर सहनशीलता और गंभीरता तो होना ही चाहिए, तभी तो वो सही मायने में स्टूडेंट होगा। तो बच्चा लोग, आपका जो कथन सही नहीं है वो है आपका ऑप्शन नंबर दो, क्योंकि कह रहा अति कट्टरवादी सूफी संप्रदाय कादरी संप्रदाय नहीं था बल्कि नक्शबंदी संप्रदाय था। सूफीवाद के सिलसिले में नक्शबंदी संगीत का विरोधी है, ये संगीत का विरोधी है, ये बहुत कट्टर है और इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, सबसे ज़्यादा कट्टरवादी सूफी संप्रदाय नक्शबंदी संप्रदाय को कहा जाता है। और भाबर बाबर जो है इस संप्रदाय का अनुयायी था और इसने भारत में इसको बढ़ावा दिया, इसको मतलब जो है एक तरीके से संरक्षण दिया। और चौथा भी सही है कि नक्शबंदी सिलसिले की स्थापना चौदहवीं सदी में चौदहवीं सदी में ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद ने की थी। याद रखेंगे बच्चा लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक पॉइंट एग्जाम में आए कि बाबर किस संप्रदाय का अनुयायी है, अति कट्टरवादी संप्रदाय कौन सा है। और ये भी कई बार एग्जाम में आया कि सूफी सिलसिलों में कौन सा है जो संगीत का विरोधी है। और साथ ही नक्शबंदी सिलसिले के संस्थापक कौन है, बहाउद्दीन, और कब स्थापना हुई, चौदहवीं सदी में। ये सारी चीज़ें इंडिविजुअल एग्जाम में आई हुई हैं, तो इनको ज़रूर ध्यान दीजिएगा। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी इंडिविजुअल आए हुए हैं और कोर्ट में भी आया है। आयोग का क्वेश्चन है, निश्चित तौर पे बहुत इंपॉर्टेंट है।
निम्नलिखित युग्मों में से गलत युग्म को पहचानिए। पहला ऑप्शन है चिश्ती। क्या चिश्ती सिलसिले का जो क्षेत्र था वो दिल्ली और द्वाब के क्षेत्र में था? दूसरा है सुहरावर्दी। क्या सुहरावर्दियों का जो क्षेत्र था जहाँ पे इन्होंने अपना प्रचार प्रसार किया वो सिंध था? क्या औलिया का जो क्षेत्र था ये मध्य प्रदेश था? क्या फिरदौसी का जो क्षेत्र है ये बिहार था? बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो गलत युग्म है। आपको गलत को ही बताना है, यानी कि जो जोड़ा सही नहीं है <clears throat> आपको ये बताना है। उम्मीद करेंगे कि आप लोग इसको सही बता पाएंगे, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो निश्चित तौर पे गलत नहीं करेंगे। याद रखेंगे बच्चा लोग, आपका ऑप्शन नंबर जो थ्री है ये सही नहीं है, क्योंकि जो औलिया हैं आप सभी को पता है ये दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों में इन्होंने अपना प्रचार प्रसार किया था, तो इनका जो एरिया है, जो क्षेत्र है वो दिल्ली है। और चिश्ती हैं ये भी दिल्ली और आसपास के जो द्वाब हैं, नदी यानी कि गंगा यमुना का जो इलाका है, इन सभी क्षेत्रों में विस्तार हुआ था चिश्ती सिलसिले का। और चिश्ती सिलसिले से ही तो जुड़े हुए हैं निज़ामुद्दीन औलिया, तो निश्चित तौर पे इनका क्षेत्र कहाँ होगा? दिल्ली और द्वाब के आसपास के क्षेत्रों में होगा। और सुहरावर्दियों का जो क्षेत्र था ये सिंध था, जो कि पाकिस्तान में पड़ता है वर्तमान में। और फिरदौसी जो लोग थे इनका जो क्षेत्र था ये बिहार था। धीरे धीरे करके इसमें से कुछ सिलसिले दक्षिण तक चले गए थे। चलिए बच्चा लोग देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी देखिए बहुत ही शानदार है। प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? कौन सा सत्य नहीं है आपको ये बताना है। <clears throat> और आपका पहला स्टेटमेंट है, सूफियों में शाह मोहम्मद गौस ने कृष्ण को औलिया के रूप में माना। क्या ये बात सही है कि जो सूफियों में शाह मोहम्मद गौस हैं इन्होंने कृष्ण को औलिया के रूप में माना है? दूसरा है, शाह मोहम्मद गौस सत्तारी सिलसिले के सबसे प्रसिद्ध संत थे। और तीसरा है, मुगल बादशाह हुमायूं तथा तानसेन ने उनसे उनका घनिष्ठ संबंध था और सत्तारी संतों ने हिंदू और मुसलमानों के धार्मिक विचारों और उनके रीतियों में असमानता देखकर उन्हें दूर करने का प्रयास किया। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा कथन है जो कि सही नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एक एक स्टेटमेंट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो सही नहीं है। और आप सभी को पता है आईएएस के बच्चों का जो दिमाग है वो ब्रॉड है, वो जानते हैं जब भी कोई गलत बातें होती हैं तो उस पर दिमाग ज़रूर जाता है।
और आप सभी को ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि जो सूफ़ी संत हैं वो बहुत अच्छे थे। सूफ़ी संतों ने हमारे यहाँ के भक्ति संतों की तरह ही काम किया है। बशर्ते वो इस्लाम धर्म से जुड़े हैं तो हम, तो हम उन्हें सूफ़ी कहते हैं, और जो हिंदू धर्म से जुड़े हैं हम उन्हें भक्ति संत कहते हैं। लेकिन दोनों संतों का जो मार्ग है लगभग लगभग एक है। दोनों लोगों की विचारधाराएँ काफ़ी हद तक मिलती हैं, दोनों लोगों का जो काम करने का तरीका है वो भी लगभग समान है, यानी कि वो गलत बात कर ही नहीं सकते। हिंदू और मुस्लिम को कभी भी दूर करने का प्रयास नहीं करेंगे, बल्कि पास लाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ये लोग समझते हैं कि दोनों धर्मों में एक ही बातें की जाती हैं, दोनों धर्म जो है अच्छी बातें करते हैं। <clears throat> तो निश्चित तौर पे बच्चा लोग चौथा क्या है, सही नहीं होगा। आपका पहला, दूसरा, तीसरा बिल्कुल सही है। सूफियों में शाह मोहम्मद गौस को ने कृष्ण को औलिया के रूप में माना। ये क्वेश्चन कई बार आया है कि कृष्ण को औलिया के रूप में किसने माना है, शाह मोहम्मद गौस ने, या शाह मोहम्मद गौस ने जो है किसको कृष्ण के रूप में माना है, तो औलिया को। ये क्वेश्चन आया है। साथ ही शाह मोहम्मद गौस किस सिलसिले से जुड़े हैं, सत्तारी सिलसिले से जुड़े हैं और इसके सबसे प्रसिद्ध संत हैं ये। और मुग़ल बादशाह देखिए हुमायूं जो हैं वो भी सत्तारी सिलसिले से उनका एक तरीके से कहिए कि जुड़ाव है, क्योंकि वो मोहम्मद गौस की तरफ उनका अच्छा संबंध है, उनका और तानसेन का संबंध अच्छा है मोहम्मद गौस से, तो निश्चित तौर पे झुकाव इनका किधर है, सत्तारी सिलसिले की तरफ है। लेकिन चौथा गलत नहीं है, क्योंकि ये असमानता का फ़ायदा नहीं उठाते बल्कि असमानता को दूर करने का प्रयास करते हैं। यही विशेषता है हमारे सूफी संतों का और धार जो हमारे यहाँ की हिंदू संत हैं। चलिए बच्चा लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है आपको ये बताना है। पहला स्टेटमेंट है शेख बहाउद्दीन जकारिया सुहरावर्दी संप्रदाय के थे, क्या ये बात सही है? दूसरा है भारतवर्ष में सुहरावर्दी संप्रदाय से अब्दुल अजीज़ ने प्रारंभ किया था। तीसरा है सूफी संतों के निवास स्थान को खानकाह कहते हैं। चौथा है समा सूफी समारोहों का नाम था। और पांचवा है शेख सूफीवाद में शिक्षण और मार्गदर्शन के लिए अधिकृत व्यक्ति को कहते हैं। और भी है चलो। छठा है इस्लाम में धार्मिक कानूनों के विद्वान को उलेमा कहा जाता है। आप बताएंगे कि कौन सा गलत है, और उम्मीद है कि आप लोग इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे क्योंकि इसमें आपके मैक्सिमम जो हैं वो आपको सही ही लगेंगे। तो बताएंगे कौन सा है जो कि सही नहीं है।
और फटाफट कमेंट कीजिएगा बच्चा लोग कि क्या है जो सही नहीं है। आप लोगों को इस क्वेश्चन से बहुत सारे पॉइंट मिलने वाले हैं और याद रखेंगे कौन सा है जो सही नहीं है। आपका ऑप्शन नंबर दूसरा सही नहीं है, क्योंकि आप पहले में देख रहे हैं शेख बहाउद्दीन जकारिया सुहरावर्दी संप्रदाय के थे और भारत में सुहरावर्दी संप्रदाय को प्रारंभ करने का श्रेय भी जकारिया को ही जाता है, अब्दुल अजीज को नहीं जाता है। इसलिए यहाँ पे शेख जकारिया होना चाहिए था, बहाउद्दीन जकारिया होना चाहिए था। आपका दूसरा गलत हो गया है, पहला बिल्कुल सही है और तीसरा भी सही है। ये क्वेश्चन भी आया कि सूफी संतों के निवास स्थान को क्या कहते हैं, खानकाह। ये भी आया है कि सूफी संतों के समारोह को क्या कहते हैं, समा। और ये भी आया है कि जो सूफीवाद में शिक्षण और मार्गदर्शन के लिए अधिकृत व्यक्ति होता उसे क्या कहते हैं, शेख। और इस्लाम में धार्मिक कानूनों के विद्वान को उलेमा कहते हैं, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। आपने देखा होगा उलेमा को लेकर के अक्सर राजा चर्चा में रहते हैं, कोई राजा ज़्यादा महत्व देता उलेमा को, कोई कम देता है, कोई बिल्कुल ही नहीं देता। जैसे अकबर ने उलेमा वर्ग को एक हद तक नकार दिया था, अलाउद्दीन खिलजी ने भी उलेमा को बहुत ज़्यादा संरक्षण नहीं दिया, मोहम्मद बिन तुगलक ने भी शुरुआती दौर में उलेमा वर्ग को बिल्कुल भी तवज्जो नहीं किया। इस तरह से आप देखेंगे ये टकराव उलेमा और राजाओं के बीच चलता रहता है, धार्मिक गुरुओं और राजाओं के बीच टकराव चलता रहता है। अगर राजा विद्वान है, समझदार है, तो निश्चित तौर पे वो इन धार्मिक गुरुओं की हर बात को नहीं मानेगा और टकराव होना निश्चित है। और जो राजा अंधविश्वासी होगा, अपने कॉमन सेंस का उपयोग नहीं करेगा, तो उलेमा वर्ग की हर बात को वो मानेगा और ये साम्राज्य पे हावी रहते हैं। फिरोज़ तुगलक के समय में ये साम्राज्य पे हावी थे। मोहम्मद तुगलक ने शुरू में इनको कोई वैल्यू नहीं की, क्योंकि वो एक विद्वान राजा था, वो जानता था। और ऐसे ही अकबर हैं, बहुत ही विद्वान राजा थे, उन्होंने भी उलेमा वर्ग को ज़्यादा वैल्यू नहीं किया था। चलिए बच्चा लोग, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सत्य है? आपको ये बताना है कि आपका कौन सा कथन है जो कि सत्य है, यानी कि इसमें से कोई एक ही कथन होगा। मतलब यहाँ पे देखिए, हालांकि पांच ऑप्शन है तो भाई कुछ भी मैं नहीं कहूँगी, अब आप बताइए कि कौन सा है जो सही है। पहला ऑप्शन है, कृष्ण जीवन पर प्रेम वाटिका काव्य की रचना रसखान ने किया है। दूसरा है, रसखान की भाषा विशुद्ध ब्रज भाषा है। तीसरा है, अमीर खुसरो का पूरा नाम अबुल हसन यामीन उद्दीन खुसरो था। और चौथा है, वल्लभाचार्य वैष्णव धर्म की कृष्ण मार्गी शाखा के दूसरे महान संत थे। और चौ पांचवा है कि उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं। तो बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका सही है। बहुत ही शानदार प्रश्न है और ज़्यादातर आपकी जो है बच्चों के क्वेश्चन बिल्कुल ये सही होंगे।
चूँकि ये काफ़ी आसान बना दिया है मैंने आप लोगों के लिए पांचवा ऑप्शन दे करके, और इस वजह से आप लोगों को इसका उत्तर बहुत आसानी से मिल जाएगा कि सभी बातें सही हैं। ये क्वेश्चन आया है कि कृष्ण जीवन पर आधारित प्रेम वाटिका काव्य की रचना किसने किया है? रसखान ने किया है। ये भी आया कि रसखान ने कौन सी भाषा में अपनी रचनाओं को लिखा है, तो ये इनकी भाषा जो है वो विशुद्ध ब्रज है, यानी कि शुद्ध रूप से ब्रज भाषा में इन्होंने अपनी रचनाओं को लिखा है। और ये भी आया है कि अमीर खुसरो का पूरा नाम क्या था? अबुल हसन यामीन उद्दीन खुसरो। और वल्लभाचार्य कौन से संप्रदाय या धर्म से जुड़े हैं? तो ये कृष्ण मार्गी शाखा के हैं और दूसरे महान संत हैं, ये भी याद रखेंगे। तो सारी बातें बिल्कुल करेक्ट हैं बच्चा लोग। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, निम्न में से कौन सा कथन है जो कि सत्य नहीं है? सत्य नहीं है, ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कौन सा है जो सत्य नहीं है। पहला ऑप्शन है बारह मासा की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने किया है। दूसरा है पद्मावत, अखरावट तथा आखिरी कलाम में से पद्मावत का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। तीसरा है मलिक मोहम्मद जायसी अकबर के समकालीन थे। और चौथा है मलिक मोहम्मद जायसी ने जौनपुर में शिक्षा ग्रहण किया था। तो फटाफट कमेंट कीजिएगा बच्चा लोग, कौन सा है जो कि सत्य नहीं है। याद रखेंगे ये सारे एक एक क्वेश्चन हैं जिनको मैंने एक ही क्वेश्चन में समाहित कर दिया है ताकि कम क्वेश्चन में आप लोगों को ज़्यादा जानकारी प्राप्त हो जाए। इसके लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है बच्चा लोग, सारे क्वेश्चन के सार को ढूंढ ढूंढ करके आप लोगों के लिए एक बेहतरीन प्रश्न तैयार करते हैं और इसमें बहुत समय लगता है मुझे, लेकिन बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के लिए करने में, क्योंकि आप लोग सामने दिखते हैं और आप लोगों का प्यार और सहयोग है जो मेहनत खलता नहीं है। तो बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो सत्य नहीं है, और फटाफट आप सभी का उत्तर आना चाहिए कि आपका ऑप्शन नंबर थ्री सही नहीं है, क्योंकि मलिक मोहम्मद जायसी शेर शाह सूरी के समकालीन है, अकबर के समकालीन नहीं है। ये क्वेश्चन भी आया है कि मलिक मोहम्मद जायसी किसके समकालीन है, तो ये शेर शाह सूरी के समकालीन है, अकबर के समकालीन नहीं है। बाकी सही है। बारह मासा आया है कई बार एग्जाम में, किसकी रचना है? मलिक मोहम्मद जायसी। पद्मावत किसकी है, अखरावट किसकी है, आखिरी कलाम किसने लिखा है, ये सारी बातें याद रखेंगे। और मलिक मोहम्मद जायसी ने जौनपुर में शिक्षा ग्रहण किया था, साथ ही शेरशाह सूरी ने भी यहाँ पर शिक्षा ग्रहण किया था। प्राचीन काल में जो आपका जौनपुर है यही सबसे बड़ा, प्राचीन नहीं कहेंगे बच्चा लोग, मध्यकाल में कहेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है प्राचीन काल में शिक्षा का सबसे बड़ा जो केंद्र था वो नालंदा था। इसके अलावा विक्रमशिला था, इसके अलावा ओदंतपुरी था, ये बल्लभी था गुजरात में, और दक्षिण में कांची था। ये सारे आपके प्राचीन काल के हैं। तक्षशिला का नाम भी आप लोगों ने सुना होगा।
मध्यकाल का अगर पूछ ले कि सबसे ज़्यादा बेहतरीन शिक्षा का केंद्र मध्यकाल में कौन था, तब आपका हो जाएगा जौनपुर। इसीलिए इसको पूर्व का सिराज भी कहा जाता है। बहुत अच्छा है बच्चा लोग, याद रखेंगे। आपका तीसरा सही नहीं है, क्योंकि अकबर नहीं, अगर शेरशाह सूरी होता तो सही हो जाता। चलिए बच्चा लोग देखिए आपका अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी बहुत ही बढ़िया है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? आपको बताना है कौन सा है जो कि सही सुमेलित है। मुल्ला दाऊद चंदायन, क्या मुल्ला दाऊद ने चंदायन लिखा है? दूसरा है दामोदर कवि, क्या दामोदर कवि ने पद्मावती कथा लिखा है? और आपका तीसरा है सोमनाथ, क्या इन्होंने आशिका लिखी है? और चौथा अमीर खुसरो, क्या इन्होंने राग विभोर लिखा लिखा है? तो बताएंगे बच्चा लोग, ए में है केवल पहला दूसरा, बी में है दूसरा तीसरा, सी में है तीसरा चौथा, और डी में है कि सभी। बताएंगे कौन सा है जो सही सुमेलित है। और आप सभी को मैंने बताया एलिमिनेशन मेथड, और अगर आप उसका उपयोग करते हैं तो आपको सही उत्तर तक पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता। तो उसका उपयोग कीजिए, बहुत सारे तरीके बताए गए हैं आप लोगों को, और उसका उपयोग अगर कर लिया तो निश्चित तौर पे उत्तर आप लोगों को मिल जाएगा। देखिए आप लोगों को हिंट भी बता रही हूँ मैं, रास्ता भी बता रही हूँ, तो फटाफट उसका उपयोग करिए और फटाफट उत्तर को सभी लोग प्राप्त कर लीजिए। तो आप सभी को पता है, मैंने कहा कि आप एलिमिनेशन मेथड का उपयोग कीजिए। आप सभी को पता है आशिका जो है ये किसका है? ये है अमीर खुसरो का। किसका है बच्चा लोग? अमीर खुसरो का है। अगर तीसरा एलिमिनेट करेंगे, मान लीजिए एक ये है, दो है और एक तीन है और एक चार है, तो अगर तीसरा एलिमिनेट करते हैं, तीसरा डी में भी है, तीसरा सी में भी है, तीसरा बी में है। अब आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपका पहला दूसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। मुल्ला दाऊद का चंदायन है और दामोदर कवि का है पद्मावती कथा। ये पद्मावत नहीं है, ये पद्मावती कथा है, याद रखेंगे। आपका पहला दूसरा बिल्कुल सही है और एलिमिनेशन मेथड ऐसे कूट वाले प्रश्नों में ज़रूर उपयोग किया करें। चलिए बच्चा लोग देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, कौन सा कथन सत्य है आपको ये बताना है। कौन सा कथन है जो कि सही है ये आपको बताना है। और अच्छा, यहाँ पे कौन सा कथन सत्य है, नहीं यहाँ पे कर देते हैं कि कौन सा कथन है जो कि सत्य नहीं है, सत्य नहीं है। आप बताइए। पहला ऑप्शन है देवा शरीफ में प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है, क्या ये बात सही है? फतेहपुर सीकरी में सलीम चिश्ती का दरगाह है, क्या ये बात सही है? तीसरा, मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह अजमेर में है। और चौथा, निज़ामुद्दीन औलिया का दरगाह दिल्ली में है, जबकि खुसरो का दरगाह लाहौर में है। और पांचवा है उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। बताइए बच्चा लोग कौन सा है जो कि सत्य नहीं है। सारे स्टेटमेंट स्टेटमेंट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। फटाफट उत्तर दीजिएगा कि आपका कौन सा है जो सही नहीं है।
उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को वो बारीकियाँ आप समझ में आने लगी होंगी जिसका उपयोग करके आप सही उत्तर तक पहुँच सकते हैं। हालांकि अभी बहुत मेहनत करना है, आप लोगों को बहुत मेहनत करना है। ये तो मैं बना बनाया क्वेश्चन आप लोगों को दे रही हूँ, लेकिन अभी बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़नी है। ऐसा नहीं है कि ये इससे आप हंड्रेड परसेंट तैयार हो जाएंगे। तो याद रखिएगा बच्चा लोग, आपका कौन सा है जो सही नहीं है, तो आपका चौथा ऑप्शन जो है ये सही नहीं है। आपका पहला बिल्कुल सही है, बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है कि हाजी, संत हाजी वारिस अली शाह का जो मज़ार है वो कहाँ है, देवा शरीफ में है और यहीं पे मेला लगता है। और सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ है, ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है, ये फतेहपुर सीकरी में है। और मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ है, ये अजमेर में है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। निज़ामुद्दीन औलिया का दरगाह दिल्ली में है, ये तो बिल्कुल करेक्ट है। अमीर खुसरो का भी दरगाह दिल्ली में ही है। क्योंकि औलिया के मृत्यु के तीन दिन बाद ही क्या हो गया, इनकी भी मृत्यु हो गई और इनका जो समाधि है वो भी इनके गुरु के बगल में ही बना दिया गया। और ये जो इनका दरगाह है या जो इनका मज़ार है जो इनके लिए बनाया गया समाधि, वो मोहम्मद बिन तुगलक ने बनवाया है, यम या एम बी टी ने बनवाया है। बच्चा लोग याद रखिएगा, एम बी टी ने बनवाया है। ये क्वेश्चन भी आया है, निज़ामुद्दीन औलिया का दरगाह या मज़ार या जो भी वहाँ भवन बनवाया गया समाधि स्थल, वो किसने बनवाया है, मोहम्मद बिन तुगलक ने बनवाया है इसको। और अमीर खुसरो का भी उन्हीं के बगल में है। तो आपका जो है क्या हो जाएगा, ये तीसरा सही, चौथा सही नहीं है, बाकी सारी बातें सही हैं। अगला क्वेश्चन भी देखिए, बहुत ही बढ़िया है और इसमें भी आप लोगों को निश्चित तौर पे कंफ्यूजन होने वाला है। चलिए देखते हैं आप लोग कितना मतलब जो है अपने आप को इससे एक तरीके से कि स्मार्ट तरीके से उत्तर प्राप्त कर पाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, बताएंगे बच्चा लोग कौन सा कथन है जो कि सही है। चार ऑप्शन है आपके सामने, हाँ बिल्कुल चार ही ऑप्शन है। और अब तो आप लोगों के लिए कंपटीशन बढ़ गया है, आप बताएंगे इसमें से कौन सा है जो सत्य है। कोई एक ही सही होगा ये तो निश्चित है, और बाकी तीन गलत होंगे ये भी निश्चित है। पहला है, ईसा मसीह सूली पर चढ़ाए जाने के तीसरे दिन पुनर्जीवित हो गए थे और इसी की याद में, यानी कि जब वो पुनर्जीवित हुए इसी की याद में गुड फ्राइडे त्यौहार मनाया जाता है। क्या ये बात सही है? दूसरा, संत फ्रांसिस ऐसे ईसाई संत हैं जो पशु पक्षियों से प्रेम के लिए विख्यात हैं। तीसरा, ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाए जाने वाले दिन को ईस्टर के रूप में मनाया जाता है। और चौथा, ईसा मसीह का जन्म बेथलेहम सीरिया में हुआ था। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका सत्य है और कोई एक ही स्टेटमेंट सही है, ये आप सभी को पता है और उस स्टेटमेंट को आप लोगों को ढूंढना है और फटाफट बता देना है कि कौन सा है जो कि सही है। बहुत ही शानदार है।
एक एक पॉइंट, एक एक क्वेश्चन का उत्तर है जिसको एक ही क्वेश्चन में समाहित किया है हमने। अब आप लोगों को बताना है कि वो कौन सा है जो सही है और एक क्वेश्चन से आपके चार क्वेश्चन तैयार होने वाले हैं। तो आप सभी को इसका उत्तर पता हो बच्चा लोग। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है। संत फ्रांसिस ऐसे ईसाई संत हैं जो पशु पक्षियों से प्रेम के लिए विख्यात हैं। ये क्वेश्चन मैंने आयोग में बहुत बार देखा है कि पशु पक्षियों को प्रेम करने वाले कौन से संत हैं, तो याद रखिएगा संत फ्रांसिस हैं। संत फ्रांसिस। पहला क्यों गलत है बच्चा लोग? क्योंकि जिस दिन वो पुनर्जीवित होकर के आए उसको ईस्टर के रूप में मनाया जाता है। उसको क्या मनाते? ईस्टर के रूप में मनाते हैं। और जिस दिन उनको सूली पर चढ़ाया गया उस दिन को मनाते हैं गुड फ्राइडे के रूप में। जिस दिन सूली चढ़ाया गया वो गुड फ्राइडे है। तीन दिन बाद जब वो पुनर्जीवित हो गए तब वो क्या हो जाता है? ईस्टर कहलाता है। और ईसा मसीह का जन्म बेथलेहम में हुआ था, ये तो करेक्ट है, लेकिन बेथलेहम सीरिया में नहीं है। कहाँ है बताइएगा, बताइएगा बेथलेहम कहाँ पर है, कौन से देश में पड़ता है, वर्तमान में कौन सा देश है। और देखिए आपका अगला क्वेश्चन भी बहुत ही बढ़िया है, आईएएस का प्रश्न है तो निश्चित तौर पे बढ़िया ही होगा। बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करने वालों में से एक आलम खान कौन था? बताइएगा बच्चा लोग। बाबर को बहुत सारे लोगों ने आमंत्रित किया था, लेकिन उसमें से एक आलम खान था। और आप सभी को पता है इन तीनों में एक तो राणा सांगा थे, एक पंजाब का गवर्नर था और एक जो है वो आलम खान था। बताएंगे ये कौन है? इब्राहिम लोदी से संबंधित थे तथा वह दिल्ली के राज सिंहासन के दावेदार थे। दूसरा, इब्राहिम लोदी से के संबंध के संबंधी हैं जिनसे दुर्व्यवहार किया गया था तथा उसे देश से निष्कासित कर दिया गया था। तीसरा, दिलावर खान जिसे इब्राहिम लोदी के हाथों क्रूर व्यवहार मिलने के मिलने के आ, एक मिनट में चलो, दिलावर खान जिसे इब्राहिम लोदी के हाथों क्रूर व्यवहार मिला के पिता थे। और चौथा, पंजाब प्रांत के एक उत्तराधिकारी थे जो अपनी जाति के प्रति इब्राहिम लोदी के व्यवहार से अत्यधिक असंतुष्ट थे। अब बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो सही है आलम खान के बारे में, जिन्होंने बाबर को भारत पे या दिल्ली पर आक्रमण करने के लिए बुलाया था, आमंत्रित किया था, इनके बारे में कौन सी बात है जो सही है? और आप सभी को इसका उत्तर पता है। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, इब्राहिम लोदी के संबंधी थे और वह दिल्ली के राज सिंहासन के दावेदार थे, यही सही है, बाकी बातें आपकी सही नहीं हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन भी देखिए, कौन सा कथन असत्य है आपको ये बताना है। असत्य कथन को ढूंढना, यानी कि कोई एक ही है जो कि असत्य है, बाकी सभी सही होंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? पहला है मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः चगताई तुर्क थे, क्या ये बात सही है? तीसरा, बाबर को सर ए पुल के युद्ध में पराजित करने वाला सिवानी खां था या सैवानी खां था। तीसरा, बाबर ने भारत में आटोमन युद्ध पद्धति को अपनाया था। और चौथा, बाबर के तोपखाने का नेतृत्व मुस्तफ़ा और बंदूकचियों का नेतृत्व जो है अली कुली ने किया था। तो बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका असत्य है, और निश्चित तौर पे आप लोग इसका उत्तर दे सकते हैं कौन सा है जो कि सही हो जाएगा। फटाफट उत्तर दीजिएगा और सही सही बताइएगा कौन सा है जो कि असत्य है। और ये आपके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है कि आपका कौन सा है जो कि असत्य है, तो याद रखेंगे आपका चौथा सत्य नहीं है। पहला बिल्कुल सही है, मध्यकालीन भारत के जो मुगल शासक हैं ये चगताई तुर्क हैं। और दूसरा भी सही है कि बाबर को सरे पुल के युद्ध में पराजित करने वाला जो व्यक्ति है वो सैवानी खां था। और तीसरा भी सही है, बाबर ने भारत में आटोमन युद्ध पद्धति को लागू किया था, लेकिन बाबर के तोपखाने का नेतृत्व अली कुली कर रहा था और बंदूकचियों का जो नेतृत्व है वो मुस्तफ़ा कर रहे थे। यहाँ पे स्टेटमेंट थोड़ा सा उलट दिया गया है। अगला क्वेश्चन है बच्चा लोग, निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो कि सत्य है? कौन सा कथन है जो कि सत्य है? पहला है पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल, यानी कि कोई एक ही सही होगा। ये देखिए बहुत ही आप लोगों के लिए बढ़िया क्वेश्चन बनाया गया है, इसमें से कोई एक ही सही है। सभी कथनों को ध्यान से सुनिएगा और बारीकियों को जो है ध्यान दीजिएगा। पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1556 को बाबर तथा इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ। दूसरा, इस युद्ध के परिणाम स्वरूप बाबर का अधिकार आगरा, दिल्ली, राजस्थान आदि क्षेत्रों तक हो गया। तीसरा, बाबर ने 27 अप्रैल 1526 को अपने आप को बादशाह घोषित कर भारत में मुगल साम्राज्य की नींव डाली। और चौथा, बाबर को कोहिनूर हीरा इब्राहिम लोदी से प्राप्त हुआ। तो बताएंगे चलो कौन सा कथन है जो कि सही है। बहुत ही शानदार प्रश्न है, ये सारे एक एक क्वेश्चन के उत्तर हैं। चार क्वेश्चन को एक ही में समाहित किया गया है और आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सत्य है। इसमें तो पक्का आप लोग थोड़ा कंफ्यूज होंगे और उम्मीद है कि आप लोगों को थोड़ी दिक्कत हो सकती है उत्तर प्राप्त करने में, लेकिन प्रयास कीजिए, हमें उम्मीद है कि आप लोग सही उत्तर को प्राप्त कर पाएंगे। और अगर नहीं भी मिलता है तो कोई बात नहीं, आज के बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कुछ समय के बाद फिर से रिवीजन भी कर लीजिएगा, सारे तथ्य क्लियर हो जाएंगे। तो याद रखिएगा बच्चा लोग कौन सा कथन है जो कि सत्य है, तो आपका कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही हो जाएगा।
बाबर ने 27 अप्रैल 1526 को अपने आप को बादशाह घोषित कर भारत में मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी। पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद ही उसने ऐसा किया था। और पानीपत का युद्ध आपको पता है इक्कीस अप्रैल को हुआ, जिसमें बाबर जीत गए थे और ये पंद्रह सौ छप्पन की जगह 26 होगा। इक्कीस अप्रैल 1526 को बाबर तथा इब्राहिम लोदी के मध्य युद्ध हुआ, बाबर का विजय हुआ और 27 अप्रैल 1526 को उसने अपने आप को दिल्ली का या भारत का मुगल साम्राज्य की नींव डाली और बादशाह घोषित कर दिया। और इस युद्ध के परिणाम स्वरूप बाबर का अधिकार आगरा पे हो गया, दिल्ली पे हो गया, लेकिन राजस्थान पे नहीं हुआ था क्योंकि लोदी के अंतर्गत राजस्थान नहीं था। तो कैसे इनको बैठे बिठाए राजस्थान मिल जाएगा, वहाँ पे तो अभी राजपूत सक्रिय हैं। तो दिल्ली आगरा का क्षेत्र मिला था, राजस्थान का नहीं। और चौथा क्यों गलत है, क्योंकि बाबर को कोहिनूर हीरा हुमायूं ने दिया था और हुमायूं को कोहिनूर हीरा मालवा के शासक से प्राप्त हुआ था, जिसको बाबर ने वापस हुमायूं को ही दे दिया था गिफ्ट के तौर पे, जो कि हुमायूं ने बहुत ही बहादुरी का काम किया था। तो आपका तीसरा सही है, बाकी बातें सही नहीं है। क्यों सही नहीं है, आप सभी को इसका उत्तर पता चल चुका है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन भी बहुत ही शानदार है। कह रहा है कथन, क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, विचार कीजिए। कोई एक ही है जो सही नहीं है और आपको वो विचार करना है। पहला है, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर के जीत का मुख्य कारण उसका तुलुगमा प्रथा थी। दूसरा, बाबर की सेना इब्राहिम लोदी की सेना से बहुत कम थी। तीसरा, बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक बाबरी फारसी भाषा में लिखा है। और चौथा, बाबर ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि इब्राहिम लोदी एक अनुभवहीन व्यक्ति था। बताएंगे चलो कौन सी बातें हैं जो सही हो जाएंगी और आपके इस चार स्टेटमेंट में से कोई एक स्टेटमेंट है जो सही नहीं है और वो कौन सा है जो सही नहीं है आप लोग बता सकते हैं, क्योंकि वो बहुत आसान है। बड़े-बड़े क्वेश्चन में कोई ना कोई, अ, जो है कमजोरी ज़रूर होती है और उस कमजोरी को प्राप्त कर लेना ही बुद्धिमत्ता होता है। आयोग का, खास करके आईएएस के स्टेटमेंट में अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो उस बारीकी को प्राप्त करके उत्तर प्राप्त करना आसान होता है। तो आप सभी को पता है बच्चा लोग, ऑप्शन नंबर थ्री सही नहीं है क्योंकि ये फारसी भाषा में नहीं बल्कि चगताई तुर्क में लिखा है। चगताई तुर्की में लिखा है, चगताई तुर्की। अगर चगताई तुर्की है तो बहुत अच्छी बात, अगर सिर्फ तुर्की है तो भी सही हो जाएगा। पहला तो बिल्कुल ही सही है, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने तुलुगमा प्रयोग किया था, तुलुगमा उस्मानी पद्धति का उन्होंने उपयोग किया था। और दूसरा भी सही है कि बाबर की सेना इब्राहिम लोदी की सेना से बहुत कम थी। और ये भी सही है कि बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक बाबरी में इब्राहिम लोदी को एक अनुभवहीन व्यक्ति बताया था, बिल्कुल सही है। तीसरा आपका सही नहीं है क्योंकि वो चगताई तुर्की भाषा में लिखा है बाबर ने। चलिए देखते हैं बच्चा लोग हमारा अगला क्वेश्चन।
कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन है जो कि सही नहीं है, आपको ये बताना है। और आपका पहला ऑप्शन है उपमहाद्वीप में बारूद के उपयोग की शुरुआत बाबर के आने के फलस्वरूप हुई। दूसरा कह रहा है इस क्षेत्र में तैमूरी राजवंश स्थापित हुआ। तीसरा कह रहा है कि बाबर के आने से पहले ही स्थापत्य में मेहराब और गुंबद बनने की शुरुआत हो चुकी थी। और चौथा कह रहा है बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध के समय कलंदर की उपाधि धारण की थी। बताएंगे बच्चा लोग कौन सी बातें हैं जो कि आपकी सही हैं और ये भी बहुत ही बढ़िया है। फटाफट कमेंट कीजिएगा कि आपका कौन सा है जो कि सत्य नहीं है। सत्य नहीं है ये बताना है और उम्मीद है कि आप लोग इसका उत्तर दे सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही शानदार प्रश्न है। और याद रखेंगे, आप सभी को पता हो कि इसका जो पहला है ये सही नहीं है, क्योंकि उपमहाद्वीप में बारूद का उपयोग पहले ही शुरू हो गया था। अगर ये तोपखाने की बात करता तो निश्चित तौर पे बाबर ने तोपखाना भारत में शुरू किया था और तोप का उपयोग करके उसने सबसे पहले भेरा का किला जीता था। याद रखिएगा, पानीपत का क्षेत्र नहीं है कि जहां पर उन्होंने तोपखाने का उपयोग किया। उन्होंने भेरा में भेरे के किले को जीतने के लिए ही पहली बार तोपखाने का उपयोग किया था। तो भेरा किला आए तो सबसे पहले यहीं पे ही बाबर ने तोपखाने का उपयोग किया है। लेकिन बारूद का उपयोग और बहुत पहले से शुरू हो गया था। चीन ने भी कई जगह पर किया था और भारत में भी तोपखाने का उपयोग जो है पहले भी किया जा चुका है दक्षिण में। तो निश्चित तौर पे पहला जो है ये गलत हो गया और अगर पहला गलत है तो यही आपको बताना था, बाकी सभी सही हैं। इस क्षेत्र में जो है तैमूर राजवंश की स्थापना हुई बाबर के आने के बाद और बाबर के आने से पहले ही भारत के स्थापत्य में मेहराब और गुंबद बनाए जाते थे। निश्चित तौर पे सल्तनत काल में आप लोगों ने पढ़ा है कि सबसे शुद्ध मेहराब, सबसे शुद्ध गुंबद का उपयोग हो चुका है। और बाबर के पानीपत के प्रथम युद्ध के समय उसने, यानी कि जब उसने युद्ध जीता तो उसने बहुत सारा दान दिया काबुल में, यहाँ नहीं काबुल में दान दिया था और कलंदर की उपाधि धारण की थी। याद रखेंगे बच्चा लोग, क्वेश्चन आया है कौन से युद्ध के दौरान या युद्ध के बाद उसने कलंदर की उपाधि धारण की है। पानीपत के प्रथम युद्ध में क्यों धारण की है? क्योंकि बहुत ज़्यादा दान दिया था और कहाँ दिया था? काबुल में। चलिए बच्चा लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी देखिए बहुत ही बढ़िया है। फिर से आपको बताना है कि कौन सा कथन है जो कि सही है, यानी कि इसमें से कोई एक ही है जो सही है क्या? नहीं, एक ऑप्शन और ले लीजिए आप लोग। बताना है आप लोगों को कि छठा ऑप्शन है कि सभी सही हैं, सभी सही हैं, सभी सत्य हैं, ये आपका छठा है। सातवां ऑप्शन ले लीजिए, कोई नहीं, कोई नहीं। <laughs> ये तो मैं आप लोगों को ऐसे ही तो ऑप्शन और एक्स्ट्रा दे दे रही हूँ, इसे भ्रमित ना होइएगा। आप लोगों के कंपटीशन थोड़ा बढ़ाने के लिए ऐसा किया जा रहा है मेरे द्वारा। तो चलिए, आप लोगों को इतने सारे तथ्य मिले हैं, फटाफट इसको पढ़िए और बता दीजिए कि कौन सा कथन है जो कि सही है। कह रहा है बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध के समय जिहाद की घोषणा की थी, क्या ये बात सही है? दूसरा कह रहा है खानवा का युद्ध 1528 में बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ। तीसरा कह रहा है चंदेरी के युद्ध में बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। चौथा कह रहा है खानवा युद्ध के पूर्व जोशियों ने घोषणा किया था कि बाबर को युद्ध में हार प्राप्त होगी। और चौथा कह रहा है कि घाघरा युद्ध के पहले बाबर ने अपने सभी शराबों की बोतलों को तोड़ डाला था और कभी शराब ना पीने का प्रण लिया था। तो बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका सत्य है, यानी कि अब आप बताइए कौन सा सत्य है। मैंने आपके सामने इतने सारे ऑप्शन रख दिए हैं कि अब आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है। याद रखेंगे एक एक स्टेटमेंट आपके एक एक क्वेश्चन को तैयार कर रहे हैं, तो इसमें तो पक्का आप सभी को कंफ्यूजन होने वाला, किसी न किसी पॉइंट को लेके आप लोग कंफ्यूज होंगे। और इसीलिए मैंने जानबूझ करके ऐसे क्वेश्चन बनाया ही है कि आप लोगों को दिमाग पूरा मतलब एक्सरसाइज हो जाए आपके मस्तिष्क का। तो याद रखेंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि सत्य है, और आप सभी को इसका उत्तर पता नहीं है। आपका ऑप्शन नंबर चार जो है वो सही है। कुछ ही बच्चों ने अपना <laughs> प्रयास किया और सही उत्तर तक पहुंचने में कामयाब रहे। तो आपका चौथा जो है सिर्फ यही सही है। आपका पहला क्यों नहीं सही है? क्योंकि बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध के समय नहीं बल्कि खानवा के युद्ध के समय जिहाद की घोषणा की थी। धर्म युद्ध नाम दिया था इस युद्ध को, ताकि उनके सैनिकों में जोश आ जाए कि वो धर्म युद्ध करने जा रहे हैं। और यहाँ पे जो है, अ, लोगों के अंदर उन्होंने जोश भरी थी, अपनी सेना के अंदर जोश भरी थी। और खानवा युद्ध 1527 में हुआ था, सिर्फ इतना ही गलत है, ये 27 हो जाए तो पूरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। चंदेरी के युद्ध में बाबर ने गाजी की उपाधि नहीं धारण की थी, बल्कि गाजी की उपाधि उन्होंने खानवा युद्ध के समय धारण की थी। गाजी का उपाधि मतलब होता है कि जब दूसरे धर्म के लोगों के सरों के मीनारें बना दे जो, उसको गाजी कहा जाता था। और खानवा युद्ध के बाद या खानवा युद्ध के समय, अ, बाबर ने यही किया था, राजपूतों के सरों से मीनारें बना दी थी। तो ये गाजी का युद्ध भी धारण किया, सॉरी गाजी का उपाधि भी धारण किया था और जिहाद की घोषणा भी की थी।
और खानवा युद्ध से पहले ज्योतिषियों ने घोषणा किया था कि बाबर ने अगर ये युद्ध लड़ा तो उनको हार मिलेगी। देखिए इतिहास गवाह है, आदमी अपने कर्म से, अपनी हिम्मत से, अपनी मेहनत से इतिहास बदल देता है, लोगों की घोषणाएँ बदल देता है। ज्योतिषियों के कहने के बाद बाबर ने प्रण लिया कि अब वो कभी शराब नहीं पिएगा और उसने घाघरा युद्ध के पहले सॉरी उसने खानवा युद्ध के पहले ही क्या कर दिया, अपनी शराब की सारी बोतलों को तोड़ दिया और सेना से कहा कि हम लोग आखिरी, अगर ये ऐसा बात है कि हम लोग हार जाएंगे कोई बात नहीं, हम ये मान के लड़ेंगे कि हम आखिरी युद्ध लड़ रहे हैं और ये धर्म युद्ध है, और अगर मैं इस युद्ध में मतलब जो है मैं जो है राजपूतों के सरों की मीनारें बना दूंगा। उसने ऐसा प्रण लिया कि वो कभी शराब नहीं पिएगा और मीनारें बनाएगा राजपूतों के सरों का, और ये धर्म युद्ध है और इसमें लड़ते लड़ते वो शहीद होगा तो उसे जन्नत नसीब होगा, जो भी इस युद्ध में शहीद होगा उसे जन्नत नसीब होगा। उसने ऐसे बहुत ही जोशीले स्पीच दिए और सैनिकों के सामने अपनी सारी बोतलें तोड़ दी। पूरी फिल्मी स्टाइल में अपने सैनिकों को समझाया और सैनिक क्या हो गए, पूरी तरह से इम्प्रेस हो गए और बहुत बहादुरी से लड़े। इब्राहिम लोदी से भी ज़्यादा खतरनाक जो युद्ध था वो इनका राणा सांगा के साथ था, क्योंकि राणा सांगा एक बहुत ही वीर और बहादुर राजा थे और ये युद्ध एक व्यक्ति से नहीं, राजपूतों के संघ के साथ बाबर ने लड़ा था। यानी कि राणा सांगा के साथ बहुत सारे राजपूत थे और बाबर की सेना बहुत कम थी, लेकिन फिर भी बाबर के जुनून, जज्बे और उसकी धैर्य और सहनशीलता को मानना पड़ेगा। वाकई में बहुत ही शानदार व्यक्तित्व थे जिन्होंने भारत में आके ऐसे गजब के वर्क किए हैं। तो देखिए बच्चा लोग, इतिहास गवाह है, इरादे मजबूत हो और आदमी इस पर डेडिकेट हो तो वो कुछ भी बदल सकता है। अगला क्वेश्चन है बच्चा लोग, निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो कि सत्य नहीं है? बताएंगे कौन सा है जो सत्य नहीं है। पहला है, भारत के मुगल शासक बनने पर जाहिरुद्दीन मोहम्मद बाबर नाम रखा बाबर ने, यानी कि क्या भारत में विजय करने के बाद बाबर ने अपना नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर रखा था। दूसरा है, बाबर का जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में फरगना में उमर शेख मिर्जा, उमर शेख मिर्जा और कुतुबुल निगार खानम के घर पे हुआ था। तीसरा, बाबर के दादी का नाम एहसान बेगम था। और चौथा, बाबर ने सर्वप्रथम पादशाह की पदवी काबुल में धारण की थी, क्योंकि बाबर के पूर्वजों द्वारा पादशाह की उपाधि धारण की जाती थी। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका सत्य नहीं है। आपके सामने चार ऑप्शन हैं और ये चारों ऑप्शन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं।
आपको बताना है फटाफट कौन सा सही नहीं है। आज के कुछ क्वेश्चन आप लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग लगाने के लिए मजबूर करेंगे। जानबूझ करके मैंने ऐसे क्वेश्चन बनाए हैं ताकि आप लोग अपने दिमाग का भरपूर उपयोग करें। जितना उपयोग करेंगे, जितना सोचेंगे, विचार करेंगे, उतना ही आपका दिमाग तेज होगा। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि सही नहीं है। और आप सभी को पता है कि इसका चौथा ऑप्शन सही नहीं है, ये चीज़ पता होना चाहिए। क्योंकि बाबर ने सर्वप्रथम बादशाह की पदवी धारण की काबुल में, यहाँ तक बात बिल्कुल सही है, लेकिन बाबर के पूर्वजों द्वारा बादशाह की उपाधि धारण की जाती थी ऐसा नहीं है। इनके पूर्वज मिर्जा की उपाधि धारण करते थे, इनके पूर्वज मिर्जा की उपाधि धारण करते थे। बादशाह की उपाधि धारण करने वाले पहले व्यक्ति बाबर ही हैं। तो आपका चौथा गलत हो गया। पहला बिल्कुल सही है कि भारत के मुगल शासक, भारत में मुगल शासक बनने पर जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने अपना नाम जो है जहीरुद्दीन बाबर रखा था। दूसरा भी सही है कि बाबर का जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी में फरगना में उमर शेख मिर्जा और तुगलक निगार खानम के घर हुआ था। और बाबर की दादी का नाम एहसान बेगम था। ये क्वेश्चन नेट में आया था और ये बच्चों को देख करके हंसी आ रही थी कि किसका किसका नाम पूछ लेता आयोग। याद रखिएगा, इन्होंने बहुत ज़्यादा मदद किया था बाबर का उनके युद्ध नीतियों में। ये महिला ऐसी हैं जिन्होंने अपने जो है नाती पोता जो भी लगते थे उनकी बहुत ही ज़्यादा इन्होंने मदद किया है। युद्ध नीतियों में बहुत ही विद्वान महिला थी। चलिए बच्चा लोग अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया है। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? बाबर के साम्राज्य में कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं था? कौन सा क्षेत्र बाबर के साम्राज्य में शामिल नहीं था? पहला है काबुल का क्षेत्र, दूसरा है पंजाब का क्षेत्र, तीसरा है आधुनिक उत्तर प्रदेश का क्षेत्र और चौथा है बिहार और बंगाल का क्षेत्र। बताएंगे बच्चा लोग बाबर के साम्राज्य में कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं था? जब वो आखिरी टाइम तक की बात अगर करेंगे, 1530 में उनकी आगरा में मृत्यु हुई, तब तक में उनके क्षेत्र में कौन सी चीज़ें शामिल नहीं थी? और इसका उत्तर आप लोगों के लिए प्राप्त करना बहुत आसान है, कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, आप सभी लोग उत्तर बता सकते हैं। और फटाफट कमेंट कीजिएगा बच्चा लोग, आपका कौन सा है जो सत्य नहीं है? तो आप सभी को पता है आपका चौथा ऑप्शन सत्य नहीं है। बिहार और बंगाल तक इनका साम्राज्य नहीं फैला था, इनकी मृत्यु हो गई थी। आपका पहला सही है, काबुल का क्षेत्र इनके पास है, तभी तो वहाँ पे दान कर रहे हैं, पैसे बांट रहे हैं। पंजाब का क्षेत्र निश्चित तौर पे होगा, क्योंकि काबुल और दिल्ली के बीच पड़ता है, तो इसको तो जीतना ही पड़ेगा। और आधुनिक उत्तर प्रदेश का क्षेत्र बिल्कुल था, क्योंकि दिल्ली आगरा पर इन्होंने अधिकार कर रखा है, तो निश्चित तौर पे दिल जो है यूपी की अधिकांश क्षेत्र इनके साम्राज्य में समाहित हो गए थे।
अगला क्वेश्चन भी बहुत ही बढ़िया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन है जो सही नहीं है? पहला कह रहा है बाबर एक कुशल सेना नायक था। दूसरा कह रहा है घटोली के युद्ध में राणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को हराया था। तीसरा कह रहा है बाबर को भारत आने के लिए राणा सांगा ने निमंत्रण दिया था। चौथा कह रहा है बाबर और अफगान शासकों के बीच चंदेरी का युद्ध हुआ था। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि सही नहीं है? फटाफट कमेंट कीजिएगा। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है और उम्मीद है कि आप सभी को इसका उत्तर पता होगा और ये आपके लिए बहुत ही शानदार प्रश्न होगा। ये विभिन्न एग्जामों में पूछे गए चार क्वेश्चन का चार ऑप्शन है आपके सामने और इस चार ऑप्शन से आपके चार क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर जो आपका फोर है ये सही नहीं है, क्योंकि बाबर ने अफगान शासकों को चंदेरी के युद्ध में नहीं बल्कि घाघरा के युद्ध में हराया था। घाघरा का युद्ध सबसे लास्ट में पंद्रह सौ उनतीस में हुआ था और इसी में इन्होंने हराया था अफगानों को, इसलिए आपका चौथा सही नहीं है, ये चंदेरी नहीं घाघरा होगा। पहला बिल्कुल सही है, बाबर एक कुशल सेना नायक था, तभी तो इतने सारे युद्ध लड़े और बड़े-बड़े युद्धों में जीत हासिल की। दूसरा भी सही है, बहुत बार एग्जाम में आया कि घटोली का युद्ध किसके किसके बीच हुआ, घटोली के युद्ध में कौन हारा। तो घटोली के युद्ध में राणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को हराया था और ये युद्ध हुआ था पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग। और तीसरा कह रहा है कि बाबर को भारत आने के लिए राणा सांगा ने भी निमंत्रण दिया था, पहले ही बता चुके हैं राणा सांगा पंजाब का गवर्नर और आलम खां लोदी, तो याद रखेंगे ये सारी बातें बिल्कुल करेक्ट हैं, लेकिन चौथा ऑप्शन आपका सही नहीं था। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी देखिए बहुत ही शानदार है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, विचार कीजिए। पहला है चंदेरी के युद्ध में शेरशाह सूरी मुगल सेना की तरफ से युद्ध किया था मेदिनी राय से। दूसरा है घाघरा के युद्ध में शेरशाह सूरी ने अफगानों का साथ दिया था। तीसरा है चंदेरी युद्ध के दौरान शेरशाह ने प्रण लिया था कि अगर प्रकृति ने उसका साथ दिया तो वह एक दिन मुगलों को भारत से जरूर खदेड़ देगा। और चौथा, बाबर के जीवन से धैर्य व संकल्प से सफलता की शिक्षा मिलती है। और आपका पांचवा ऑप्शन भी ले लीजिए, पांचवा है सभी, सभी। और आपका छठा है नन। अब बताइए बच्चा लोग क्या हो जाएगा आपका? आपको बताना है असत्य कथन, असत्य कथन बताना है। फटाफट बताइएगा इसमें से कौन सा है जो कि असत्य है।
तो उम्मीद है कि आप लोग बता सकेंगे। कई क्वेश्चन का उत्तर इसमें समाहित है, सभी को बारीकी से देखिएगा और उत्तर बताइएगा कि कौन सा है जो कि आपका सही नहीं है। याद रखेंगे बच्चा लोग, आपका नन यानी कि ऐसा कोई नहीं है जो सही ना हो। असत्य पूछ रहा है, कौन सा असत्य है? नन, कोई भी असत्य नहीं है, यानी कि सभी सही हैं। अगर सभी कर देते तो सभी गलत हो जाता, तो गलत पूछा है, कोई गलत नहीं है, क्योंकि पहला बिल्कुल सही है। चंदेरी के युद्ध में शेरशाह सूरी मुगलों की तरफ से लड़ा था और इस युद्ध में मेदिनी राय की हार हुई थी। दूसरे युद्ध में कहा है, और ये सोच रहे होंगे क्यों लड़ा था, तो शेरशाह सूरी को उस समय कोई आधार नहीं मिल रहा था, वो इधर उधर भटक रहे थे, तो मुगल सेना में शामिल हो गए थे और मुगल सेना की युद्ध पद्धति और बहुत सारी चीज़ों को इन्होंने सीखा था। और इसी युद्ध में जब उन्होंने बाबर ने शेरशाह सूरी को देखा था तो बाबर ने कहा था ये चालाक लोमड़ी है, हुमायूं से कहा था ये चालाक लोमड़ी है, इसके ऊपर नज़र रखिएगा। बाबर को शेरशाह सूरी की योग्यता और इस सारी चीज़ों पे संदेह हो गया था, क्योंकि एक अनुभवी व्यक्ति ही लोगों के कैरेक्टर को समझ सकता है। दूसरा है घाघरा के युद्ध में शेरशाह सूरी ने अफगानों का साथ दिया था, बिल्कुल सही है। दूसरा युद्ध जब हुआ तो इसमें शेरशाह सूरी तुरंत मुगलों को छोड़ करके अफगानों के साथ हो गया, क्योंकि शेरशाह सूरी खुद एक अफगान था। चंदेरी के युद्ध के दौरान शेरशाह सूरी ने प्रण लिया था कि अगर नेचर ने उसका साथ दिया तो एक दिन वह मुगलों को भारत से जरूर खदेड़ देगा। ये बिल्कुल सही है, क्वेश्चन भी आ चुका है। और ये जो आपका चंदेरी का युद्ध है ना, ये स्थल और जल दोनों पे लड़ा गया था। और आपका चौथा है बाबर के जीवन से धैर्य संकल्प के से सफलता की शिक्षा मिलती है, बिल्कुल सही है। जीता जागता उदाहरण है बाबर आपके सामने, जिन्होंने अपने धैर्य, अपने संकल्प, अपने डेडिकेशन से इतिहास या जोशियों की घोषणाएं तक बदल दी थी। तो आपका चौथा सही नहीं, सॉरी बच्चा, इसमें कोई ऐसा नहीं है जो सही ना हो, सभी सही हैं। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी देखिए बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही शानदार। इसमें भी आपको बताना है कौन सा कथन है जो सत्य नहीं है। आप लोग सोच रहे होंगे सारे कथन सत्य हैं, सत्य नहीं है ही हैं, जो कि बच्चा लोग आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन देने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ा। अगर ये नहीं करते तो बहुत सारे क्वेश्चन को एक क्वेश्चन में समाहित कैसे करते, और फिर एक छोटा सा क्वेश्चन बनाते और पूछते कि बाबर ने अपनी आत्मकथा में किस राज्य का वर्णन किया है, तो विजयनगर मेवाड़ एक क्वेश्चन हो जाता। दूसरा कि बाबर ने अपनी आत्मकथा में भारत के जलवायु और वनस्पति का विवरण दिया है, या किसका विवरण दिया है, या बाबर ने भारत के जलवायु के बारे में क्या कहा है, या बाबर ने कौन सी उपाधि ली थी। तो आप सभी को ऐसे ऐसे करके मैं चार क्वेश्चन बना सकती थी, लेकिन यहाँ पे मोटिव है आप लोगों के ज्ञान में वृद्धि करना, कॉन्फिडेंस लाना और कॉन्सेप्ट क्लियर करना, इसलिए मुझे ऐसे ही क्वेश्चन बनाने पड़े हैं। तो ये ना सोचिए कि मैम ने सिर्फ ऐसे ही क्वेश्चन क्यों बनाए हैं, ऐसे क्वेश्चन सिर्फ आपके लिए बनाए गए हैं, सिर्फ आपकी भलाई के लिए और आपकी मदद करने के लिए बनाए हैं मैंने। तो बच्चा लोग चलिए आगे बढ़ेंगे।
पहला है, बाबर ने अपनी आत्मकथा में दो हिंदू राज्य विजयनगर तथा मेवाड़ का उल्लेख किया है। ये बातें तो निश्चित तौर पे आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करेंगी। दूसरा, बाबर ने अपनी आत्मकथा में भारत के जलवायु, वनस्पतियों तथा नगरों की स्थिति के बारे में वर्णन किया है। और तीसरा, बाबर ने भारत के जलवायु के बारे में लिखा है कि भारत का जलवायु ठीक नहीं है, यहाँ पर धूल भरी आंधियाँ चलती हैं। और चौथा, बाबर की उपाधि जलालुद्दीन मोहम्मद बाबर था। निश्चित तौर पे ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत आसान है। अभी तक की व्याख्या में ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं आपकी, तो आप लोगों के लिए उत्तर प्राप्त करना बहुत आसान है। और आप सभी को इसका उत्तर पता हो कि बाबर की उपाधि जलालुद्दीन नहीं था, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। जलालुद्दीन मोहम्मद तो अकबर का है, तो याद रखिएगा ये उपाधियां भी कई बार आई हैं। बलबन की उपाधि भी पूछा है, बाबर का भी पूछा है, अकबर का भी पूछा है, किसका जलालुद्दीन है, किसका जहीरुद्दीन है, किसका गयासुद्दीन है, ये सब याद रखिएगा। पहला बिल्कुल सही है, बाबर ने अपनी आत्मकथा में दो हिंदू राजा मेवाड़ के राणा सांगा, विजयनगर के कृष्णदेव राय का तारीफ किया। और उसने अपनी आत्मकथा में भारत की जलवायु, फूल, पौधे, वनस्पतियाँ, नगरों के बारे में भी उल्लेख किया। साथ ही उसने कहा कि भारत का जलवायु अच्छा नहीं है, यहाँ पे बहुत गर्मी है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा जलवायु में परिवर्तन है। साथ ही यहाँ पे कभी भी धूल भरी आंधियाँ चलने लगती हैं। चूँकि उसकी आत्मकथा तुजुक बाबरी के कुछ पन्ने आंधी आने की वजह से उड़ गए थे और वो बारिश में भीग करके ख़राब हो गए थे, इस वजह से बाबर को यहाँ का जलवायु पसंद नहीं था और बाबर ने उपाधि धारण किया था जाहिरुद्दीन का। तो निश्चित तौर पे चौथा सही नहीं है। चलिए कथन कारण का क्वेश्चन आ गया। चलिए एक क्वेश्चन आप लोगों का आईएएस का है, कथन कारण का। कथन ए है, बाबर ने बाबरनामा तुर्की में लिखा है। कारण दो है, आर है, तुर्की मुगल दरबार की राजभाषा थी। आप बताएंगे कथन कारण दोनों सही है और कथन की सही व्याख्या कारण करता है। बी कह रहा है कथन और कारण दोनों सही हैं और कथन की व्याख्या कारण नहीं करता है। सी कह रहा है कथन सही है कारण गलत है और डी कह रहा है कथन गलत है और कारण सही है। तो बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका सही हो जाएगा। और ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और उम्मीद है कि इसको आप लोग बिल्कुल गलत नहीं करेंगे। आप लोगों को ये सारी चीज़ें क्लियर होना चाहिए कि आपका कौन सा है जो कि आपका सही है। तो आपका कथन सही है लेकिन कारण गलत है। क्योंकि बाबर ने बाबरनामा तुर्की भाषा में लिखा है या चगताई तुर्की में लिखा है, कोई डाउट नहीं। लेकिन मुग़ल हो या आपके सल्तनत काल के शासक, सबकी राजभाषा क्या थी? तुर्की नहीं थी बल्कि फारसी थी। फारसी ही राजभाषा है सल्तनत के भी और मुग़लों के भी शासकों का। चलिए बच्चा लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न कौन सा कथन सत्य है विचार कीजिए। फटाफट बताइए बच्चा लोग। पहला है अयोध्या स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण मीर बाकी ने कराया था।
दूसरा है बाबर के चार पुत्र कामरान, अस्करी, उस्मान, हिंदाल तथा एक पुत्री गुलबदन बेगम थीं। तीसरा फरीद जो आ, फरीद जो बाद में शेरशाह सूरी के नाम से प्रसिद्ध हुआ, जौनपुर में शिक्षा ग्रहण किया था और जौनपुर को पूर्व का सिराज के रूप में पर, प्रसिद्धि मिली थी। आपको बताना है कि कौन सा है जो कि सत्य नहीं है। सत्य नहीं है बच्चा लोग विचार कीजिए, सत्य नहीं है इस पे विचार करना है। और निश्चित तौर पे आप लोगों को स्टेटमेंट पढ़ते पढ़ते पता चल गया होगा कि एक से अधिक कथन सही है तो फिर तो कंफ्यूजन हो जाएगा। तो बताएंगे <clears throat> कौन सा है जो सही नहीं है। और आप सभी को इसका उत्तर पता होगा क्योंकि इसमें कोई डाउट नहीं होगा, मैंने व्याख्या के दरमियान ये सारी चीज़ें बता दिया है। आपको पता है कि ये सही नहीं है क्योंकि बाबर के चार पुत्र थे, कामरान, अस्करी, हिंदाल और आपका ये हो जाएगा उस्मान नहीं बल्कि हुमायूं। हुमायूं को कैसे भूल सकते हैं? हुमायूं, कामरान, अस्करी, हिंदाल और एक पुत्री गुलबदन बेगम। और तीसरा सही है, बिल्कुल सही है कि फरीद यानी कि शेरशाह सूरी, जो बाद में शेरशाह सूरी के नाम से प्रसिद्ध हुए, जौनपुर में शिक्षा ग्रहण किया था और जौनपुर को पूर्व का सिराज कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी आया है, ये क्वेश्चन इंडिविजुअल आया है, ये क्वेश्चन भी इंडिविजुअल है और ये भी इंडिविजुअल है। मीर बाकी जो कि बाबर का एक सेनापति है, उसने बाबरी मस्जिद का निर्माण कराया जो आज तक विवादों का प्रश्न बना हुआ था, यानी कि आज तक उसका समस्या का समाधान नहीं हो पा रहा था। आप बताएंगे हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों का तिथि के अनुसार सही क्रम बताइए बच्चा लोग, नीचे दिया गया है और आपको इसी में से बताना है कौन सा है जो क्रम सही है। और ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ये नेट में, पीसीएस में, आईएएस में सभी में आया हुआ क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है चौसा, देवरा, कन्नौज, सरहिंद। दूसरा ऑप्शन है देवरा, कन्नौज, चौसा, सरहिंद। तीसरा है सरहिंद, देवरा, चौसा और कन्नौज। और चौथा है देवरा, चौसा, कन्नौज और सरहिंद। फटाफट बता दीजिएगा बच्चा लोग कौन सा ऑप्शन है जो कि आपका सही क्रम को दर्शा रहा है। और आप सभी को इसका उत्तर पता है, ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट है। 1532 में हुआ था देवरा, चौसा हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में, कन्नौज हुआ था 1540 ईस्वी में, सरहिंद हुआ था पंद्रह सौ पचपन छप्पन में, पचपन और छप्पन में याद रखेंगे। ये क्रम है, ये बत्तीस है, ये उनतालीस है, ये चालीस है और ये छप्पन है। बहुत ही शानदार है। आगे बढ़ेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन। शेरशाह द्वारा किए गए सुधारों में कौन सा सुधार सम्मिलित नहीं था? फटाफट उत्तर दीजिएगा, कौन कौन से सुधार शेरशाह सूरी ने किए हैं और उसमें नहीं है शामिल कौन सा? राजस्व सुधार, प्रशासनिक सुधार, सैन्य सुधार, करेंसी प्रणाली में सुधार या उपरोक्त में से कोई नहीं। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा सुधार शामिल नहीं है शेरशाह के सुधारों में? तो आप सभी को पता है शेरशाह सूरी ऐसा शासक है जो किसी भी क्षेत्र को छू मतलब छोड़ा ही नहीं था। हर क्षेत्र में सुधार किया, राजस्व में सुधार, प्रशासन में सुधार, सैन्य में सुधार, करेंसी में सुधार, उपयुक्त में से कोई ऐसा नहीं है कि जो कि ना हो, यानी कि सभी सही हैं। कोई ऐसा नहीं है जो कि गलत हो, तो सभी सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, और ये क्वेश्चन भी बहुत ही बढ़िया है, इसमें हो सकता है आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो, कौन सा सत्य नहीं है विचार कीजिए। पहला है 1534 ईस्वी में बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित करके शेर खान ने हजरत ये आला की उपाधि धारण की थी। बहुत ही शानदार स्टेटमेंट। दूसरा, पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित करके उसने शेर शाह की उपाधि धारण की थी। बहुत इंपॉर्टेंट। तीसरा है दिल्ली सल्तनत के पराभव के उपरांत हुमायूं ने स्वर्ण मुद्रा का सर्वप्रथम प्रचलन किया। और चौथा है शेरशाह सूरी ने 180 ग्रेन का चांदी का रुपया तथा 380 ग्रेन का तांबे का दाम चलाया था। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, कई बार एग्जाम में आया है। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो सत्य नहीं है। कोई एक स्टेटमेंट है जो गलत है और बाकी सही है और सभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपका ऑप्शन नंबर फोर सही नहीं है, आप लोग इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि ये 80 नहीं बल्कि 178 ग्रेन था। ये कई बार एग्जाम में आया है कि चांदी के सिक्का कितने ग्रेन का था, 178 ग्रेन का था, इसलिए गलत हो गया। बाकी जो दाम है वो 380 ग्रेन का, उसमें कोई जो है डाउट नहीं है और ये बिल्कुल सही है। पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित करके शेर खान ने हजरत ये आला, शेर खान के या शेर शाह के ये, इन्होंने हजरत ये आला की उपाधि धारण की। और जब चौसा के युद्ध में हुमायूं को हराया तो शेर शाह की उपाधि धारण की। और जब इन्होंने, जब दिल्ली का पराभव हुआ, यानी कि एक बार फिर से दिल्ली का पतन हुआ और मुगल सत्ता स्थापित हुई, तो हुमायूं ने सोने का सिक्का चलाया था। पराभव के बाद पहले सोने का सिक्का चलाने वाले हुमायूं हैं, बिल्कुल सही है। चौथा जो है 178 ग्रेन होता तो पूरा का पूरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हो जाता। और आज का आपका आखिरी क्वेश्चन और बहुत ही दमदार क्वेश्चन है। चलिए बच्चा लोग बताएंगे कि कौन सा है जो कि सही कालक्रम को बता रहा है। फटाफट उत्तर दीजिएगा, बहुत ही बढ़िया है। पहला है दौराह का युद्ध, कन्नौज का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध और चौसा का युद्ध। दूसरा है दौराह का युद्ध, चौसा का युद्ध, कन्नौज का युद्ध और सामूगढ़ का युद्ध। तीसरा है चौसा का युद्ध, कन्नौज का युद्ध, दौराह का युद्ध और सामूगढ़ का युद्ध। और लास्ट है कि उपयुक्त में से कोई भी सही क्रम नहीं है। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका सही कालक्रम को बता रहा है। और ये भी आयोग के कई एग्जामों में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो गलती नहीं करेंगे बच्चा लोग। आज की आखिरी क्वेश्चन का शानदार तरीके से उत्तर दीजिएगा और ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी मेहनत कैसी लग रही है। क्या क्वेश्चन ऐसा ही होना चाहिए? क्या आप लोगों को मज़ा आ रहा है ये क्वेश्चन सॉल्व करके? क्या आपको बहुत सारी जानकारी प्राप्त हो रही है? क्या आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? ज़रूर कमेंट कीजिएगा। आप लोगों की बातें, आप लोगों के कमेंट से हमें बहुत ऊर्जा मिलती है और इस तरह के मेहनत के लिए हम बिल्कुल नहीं थकते। तो बताएंगे बच्चा लोग कौन सा क्रम है जो कि सही है, याद रखेंगे, आप सभी को पता है। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। चौसा उन्नीस पंद्रह सौ उनतालीस, कन्नौज पंद्रह सौ चालीस, दौरा का युद्ध पंद्रह सौ पचपन और सामूगढ़ पंद्रह सौ सोलह सौ अट्ठावन की बात हो रही है। तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट है। तो बच्चा लोग, हम लोग ऐसे ही शानदार सेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप लोगों के ज्ञान में बढ़ोतरी करने का पूरा प्रयास करेंगे। बशर्ते आप लोग अपना प्यार, अपना सहयोग और अपना साथ हमेशा टीचर्स के साथ बनाए रखें। हमें बस आप लोगों का प्यार ही चाहिए और बस, और कुछ नहीं। बदले में आपको जो चाहिए बेझिझक बोलिए, हम आपके लिए करने के लिए हमेशा तत्पर हैं। तो बच्चा लोग फिर मिलेंगे अगले दिन और ऐसे ही शानदार क्वेश्चन के साथ। कोई क्वेरी, कोई डिमांड, कोई भी समस्या, कोई भी सुझाव हो तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी बातों को लिखा कीजिए। मैं कमेंट बॉक्स में आप लोग के क्वेश्चन को पढ़ती हूँ, आप लोग की बातों को पढ़ती हूँ। आप लोग कमेंट बॉक्स में अगर लिखेंगे, मुझे जब भी समय मिलेगा मैं ज़रूर आप लोग को उत्तर दूँगी। Thank you, thank you so much.